आज संडे है तो संडे के दिन कमेंट बॉक्स से कुछ एक क्वेरी मैं आपके सामने रखता हूं। चलिए क्वेरी सेशन स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले mutual fund related complete solution चाहिए तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। जी हाँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके पूरा डिटेल चेक करें और डिटेल के बेसिस पे WhatsApp नंबर के थ्रू आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। यही नहीं, अगर आप लमसम इन्वेस्टमेंट के थ्रू ज़्यादा रिटर्न अचीव करना चाहते हैं, जी हाँ, ईयरली बेसिस पे आपको 3 से 4% का एक्स्ट्रा रिटर्न मिल सकता है अगर आप सही समय पे लमसम करेंगे तो। और उसके लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हम आपको लमसम के लिए एडवाइस करेंगे कब आपको लमसम करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके WhatsApp नंबर के थ्रू आप कनेक्ट हो सकते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे फर्स्ट क्वेरी के साथ। यहाँ पे PSU mutual fund के बारे में भी जानकारी दीजिए। मैं SBI Nifty 50 में कुछ रुपए इन्वेस्ट किया है, अब इसे PSU mutual fund में स्विच करना चाहता हूं। क्या मुझे PSU mutual fund में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं? दोनों में कौन बेटर है, निफ्टी 50 इंडेक्स या PSU mutual fund? Please reply. देखिए, सबसे पहले आपको अपने रिस्क के अकॉर्डिंग सोचना पड़ेगा। निफ्टी 50 की बात करूं तो ये एक इंडेक्स फंड है और ये जो इंडेक्स फंड है वो large cap stocks based index fund है, तो ऐसे में यहाँ पे रिस्क भी काफ़ी कम है। दूसरा, जो आप PSU fund की बात कर रहे हो, जी हाँ, वहाँ पे जो है एक सेक्टर बेस्ड फंड है, जी हाँ, एक थीमेटिक्स फंड्स है। यहाँ पे आपका रिस्क का फैक्टर काफ़ी ज़्यादा हो सकता है कंपेयर टू जो अभी आप फंड में पैसा लगा रहे हो निफ्टी 50 में। देखो, अगर आपका रिस्क का कैपेसिटी ज़्यादा है तो वाकई में आप ऐसे फंड में स्विच कर सकते हो, लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि जो PSU fund है यहाँ पे अप्स एंड डाउन्स ज़्यादा देखने को मिल सकता है। कभी आपको तेज़ी भी ज़्यादा देखने को मिलेगा तो कभी अच्छा मार्केट होते हुए भी रिटर्न सिंगल डिजिट का देखने को मिल सकता है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? देखो, सेक्टर और थीमेटिक्स फंड में आपको देखने को क्या मिलेगा, 2 साल अच्छा पैसा बन रहा है, 2 साल काफ़ी स्लो है, सिंगल डिजिट में रिटर्न है, नेगेटिव रिटर्न है। It means कि कंसिस्टेंसी के मामले में काफ़ी कमज़ोर सेक्टर और थीमेटिक्स फंड देखने को मिलते हैं। तो रिस्क अगर ज़्यादा ले सकते हो तब आप ऐसे फंड्स को फोकस करो, लेकिन सिर्फ रिटर्न को देख के आप यहाँ पे फंड स्विच करना चाह रहे हो, ये एक गलत डिसीजन होगा। आप अपने क्षमता के अनुसार ही फंड का सिलेक्शन करें और आपको ये भी ध्यान रखना है, क्या जो आप निफ्टी 50 इंडेक्स फंड में पैसा लगा रहे हो कहीं एग्जिट लोड तो यहाँ पे अप्लाई नहीं हो रहा, एक साल के अंदर आप स्विच तो नहीं कर रहे हो। दूसरा कंडीशन क्या है, क्या शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन तो काफ़ी ज़्यादा नहीं बन रहा है। इन सारे फैक्टर को समझ के ही आप यहाँ पे स्विच करना। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेरी की तरफ। एक बात पूछना था कि ग्रो app में कल आदित्य बिरला में 0.48% दिया था, लेकिन धन app में वही सेम फंड में 0.96% दिया, ऐसा क्यों? जवाब सर जरूर दीजिएगा प्लीज़।
देखिए, आपने फंड का नाम नहीं बताया, नहीं तो मैं उस दिन का एग्जैक्ट डाटा चेक करता कि क्या वाकई में धन app में अलग रिटर्न का फिगर दिख रहा है और ग्रो app में अलग रिटर्न का फिगर दिख रहा है। लेकिन मैंने एक फंड का यहाँ पे सिलेक्शन किया, जैसे कि Aditya Birla Sun Life small के फंड का सिलेक्शन किया और फिर मैंने चेक किया कि क्या धन app में वाकई में रिटर्न का डिफरेंस देखने को मिल रहा है या ग्रो app में रिटर्न का डिफरेंस देखने को मिल रहा है। तो देखो, आंकड़े आपके सामने हैं। जब मैंने Aditya Birla Sun Life small के फंड डायरेक्ट ग्रोथ का आंकड़ा ग्रो app में चेक किया तो वहाँ पे जो लास्ट डे का चेंजेस देखने को मिल रहा है वो 0.27% का। जी हाँ, 0.27% का। और अगर आप देखोगे तो NAV का प्राइस जो है वो 81 रुपीज़ है 28 मार्च 2024 के डाटा के अकॉर्डिंग। लेकिन इसी Mutual fund को जब मैं धन में यहाँ पे चेक किया तो आप देख सकते हो Aditya Birla Sun Life small के फंड जो ये डायरेक्ट ग्रोथ है, यहाँ पे जो NAV का प्राइस देखने को मिल रहा है वो 77 रुपये का देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर आप NAV का डेट देखोगे तो 18 मार्च का है और यहाँ पे जो वन डे NAV change हुआ है 0.05% डिफरेंस देखने को मिल रहा है। ये इसलिए आपको डिफरेंस देखने को मिला क्योंकि जो धन है उसमें अगर आप किसी भी Mutual fund का NAV देखोगे तो आपको अप टू डेट नहीं मिलेगा। जी हाँ, काफ़ी पुराना देखने को मिलेगा। यहाँ पे लास्ट जो मार्केट के अकॉर्डिंग NAV change हुआ है वो 28 मार्च को हुआ है, जबकि अगर यहाँ पे अगर धन में अगर आप जाके चेक करोगे तो लास्ट 18 मार्च का ही अपडेशन देखने को मिला है NAV में। It means कि यहाँ पे काफ़ी स्लो अपडेशन हो रहा है, डाटा अप टू डेट नहीं है। तो आप इस पे डिपेंड होके कोई यहाँ पे अपना डिसीजन ना बनाएं। वैसे प्लेटफॉर्म का यूज़ करें जहाँ पे NAV का अपडेशन आपको काफ़ी जल्दी और काफ़ी फ्रिक्वेंटली देखने को मिले, डाटा काफ़ी वहाँ पे अप टू डेट हो। धन में यहाँ पे डाटा काफ़ी स्लो देखने को मिल रहा है और NAV काफ़ी पुराना है। चलिए अगले क्वेरी की तरफ बढ़ते हैं। सर, चुनाव के पहले पैसा इन्वेस्ट करना उचित है? कुछ लोगों का कहना है चुनाव के बाद मार्केट बढ़ जाएगा, कुछ लोगों का कहना है खट जाएगा। आपका क्या राय है? देखो, कोई भी आपको गारंटी के साथ नहीं बता सकता मार्केट चुनाव के बाद कैसा होगा। अगर मैं पिछले 2 और 3 टाइम्स का रिकॉर्ड देखूं कि जब चुनाव हुए हैं उसके आसपास मार्केट का क्या सिचुएशन रहा है। चुनाव में जब भी बीजेपी का सरकार बना है तो देखने को मिला है कि मार्केट में यहाँ पे तेजी रहा है, लेकिन कुछ दिनों के बाद गिरावट हुआ है, मार्केट फिर से अपने सही लेवल पे ट्रेड करना स्टार्ट किया है। It means कि कुछ गिरावट जैसे कि 8 से 10% का गिरावट देखने को मिला है। तो आने वाले समय में हो सकता है कि मार्केट यहाँ पे चढ़े, जी हाँ, रिजल्ट के बाद, और कुछ गिरावट देखने को मिले, लेकिन कोई भी गारंटी के साथ नहीं बोल सकता। तो मैं आपको यहाँ पे एक स्ट्रैटेजी बता रहा हूँ। देखो, अगर आप SIP करना चाहते हो तो आज के आज आप SIP start कर दो, मार्केट का इंतज़ार मत करो या फिर आप चुनाव का इंतज़ार मत करो, आप अभी से यहाँ पे SIP start कर दो। लेकिन लमसम की जब बात आती है तो मैं आपको बोलूँगा कि 40% के हिस्सेदारी को, अगर आपके पास मान लो 2 लाख का बजट है लमसम के लिए, तो 40% का हिस्सेदारी आप चुनाव के पहले यहाँ पे 2 और 3 टाइम में इन्वेस्ट कर दो और कुछ पैसा हाथ में रखो कि अगर गिरावट हुआ तो वहाँ पे हम पैसा लगा सकें और कुछ वहाँ पे बेनिफिट ले सकें। देखो, अगर मार्केट चढ़ जाता है तो भी आपको अफसोस नहीं होगा क्योंकि आपने मार्केट में कुछ पैसा लगाया है, और मार्केट गिर जाता है तो भी आपको अफसोस नहीं होगा क्योंकि आपके हाथ में कुछ पैसा है, वहां पे लमसम करोगे तो कुछ अच्छा अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकता है। चलिए अगले क्वेरी की तरफ बढ़ते हैं। सर, मैंने गलती से ELSS fund में इन्वेस्ट कर दिया है, बट टैक्स के दायरे में नहीं आता हूँ और टैक्स भी नहीं बचाना चाहता हूँ। 1 ईयर हो गया है इन्वेस्ट करे हुए, तो क्या करूं और कैसे करूं, कोई उपाय बताएं सर। अगर आप टैक्स के ब्रैकेट में नहीं आते हो, जी हाँ, अगर आपको ELSS mutual fund का रिक्वायरमेंट नहीं है और आपने गलती से ELSS mutual fund में पैसा लगा दिया है, तो आपने जितना लगाया है अब उसको भूल जाओ। जी हाँ, क्योंकि वहाँ पे 3 साल का लॉक इन पीरियड है, उस पैसे को ना ही आप निकाल सकते हो और ना ही स्विच कर सकते हो। तो जितना पैसा वहाँ पे लगाया है आपने, 1 साल ऑलरेडी हो चुका है, 2 साल और आपको इंतजार करना चाहिए। 3 साल का लॉक इन पीरियड है, जैसे 3 साल का लॉक इन पीरियड खत्म होगा उस समय आप डिसीजन लेना। फिलहाल देखो, मैं आपको बता दूं, अगर आप ELSS fund में पैसा लगाए हो तो यहाँ पे भी आपको 13 से 14% ऑन the average return देखने को मिलेगा। रिटर्न काफ़ी बुरा नहीं होगा, लेकिन आगे से आपको ये समझदारी रखना है कि कोई फ्रेश इन्वेस्टमेंट ऐसे फंड में ना करे। अगर कोई SIP हो तो उस SIP को आप स्टॉप कर दें। अब यहाँ पे फ्रेश SIP का इन्वेस्टमेंट भी नहीं होना चाहिए, और अगर आप SIP कर रहे हो तो दूसरे फंड का सिलेक्शन कर लो जहाँ पे लॉक इन पीरियड ना हो और जहाँ पे इससे बेहतर रिटर्न मिल सकता है अगर आप ज़्यादा रिस्क ले सकते हो तो। जितना पैसा लग गया ELSS fund में उसको आप भूल जाओ, रिटर्न काफ़ी बुरा नहीं होगा, आपको 13 से 14% का रिटर्न देखने को मिलेगा। 3 साल के बाद जब लॉक इन पीरियड खत्म होगा तब हम सोचेंगे कि उसके बाद हम क्या चेंजेस करेंगे। फिलहाल इस स्ट्रैटेजी के साथ आप कंटिन्यू कर सकते हैं। अगले क्वेरी की तरफ बढ़ते हैं। सर, SIP किसी app से शुरू करें या Bank से, बेस्ट ऑप्शन कौन सा है? देखिए, Bank से अगर आप शुरुआत करोगे तो आपको यहाँ पे रेगुलर फंड्स मिलेंगे। अब रेगुलर फंड्स और डायरेक्ट फंड्स, इन दोनों का डिफरेंस कई बार मैंने इन्वेस्टर के सामने रखा है। रेगुलर फंड्स में यहाँ पे खर्चा ज़्यादा होता है और आपका इन्वेस्टमेंट कम होता है। It means कि जहाँ पे डायरेक्ट प्लान में खर्चा आपको 1% होगा तो यहाँ पे ऑन the average 2% का खर्चा देखने को मिल सकता है। 1% कमीशन के तौर पे आपका पैसा जाता है। तो अगर पैसा कम इन्वेस्ट होगा आपका तो पैसा कम भी बनेगा। तो रेगुलर फंड आपको मिलेगा अगर आप Bank के थ्रू इन्वेस्टमेंट करोगे।
आप डायरेक्ट फंड का सिलेक्शन करो और खुद से इन्वेस्टमेंट करो। जी हाँ, किसी app का सहारा ले सकते हो, जैसे कि Groww app, Paytm money, ET money, IND money, ऐसे app का सहारा लेके आप Mutual Fund में, डायरेक्ट Mutual Fund में पार्टिसिपेट कर सकते हो। अगर आप नहीं जानते हो कि ये कैसे किया जाता है तो यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आके आप इससे रिलेटेड वीडियो सर्च करके और समझो, देखो और समझने के बाद ही कोई डिसीजन लो। फिलहाल मैं आपको काफ़ी समराइज होकर अगर बात कहूँ तो Bank से आपको रेगुलर प्लान बनेगा और वहाँ पे आपका खर्चा भी ज़्यादा होगा। तो ये था आज का वीडियो। इस वीडियो से रिलेटेड आपके माइंड में कोई क्वेरी हो भेजिए कमेंट बॉक्स में, आए क्वेरी जनरेट करें। आने वाले समय में बहुत सारे वीडियो लेके आऊँगा। एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब लेके तभी स्टार्ट करें। फिर मिलेंगे वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।